प्रयागराज का उमेश पाल हत्याकांड मामला गर्माता नजर आ रहा है। विपक्ष इस मामले को लेकर पूरी तरह सरकार पर हमलावर है, तो वहीं पुलिस भी इस मामले में अपराधियों पर कड़ी कार्रवाई कर रही है। पुलिस की इस कार्रवाई को लेकर डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने बंसल न्यूज से खास बातचीत की, जिन्होंने कानूनी व्यवस्था के बारे में विस्तार से जानकारी भी दी।
उत्तर प्रदेश विधानसभा का बजट सत्र चल रहा है। बजट सत्र में एक तरफ जहां विपक्ष लगातार हंगामा कर रहा है, वहीं प्रयागराज की घटना की अगर बात करें तो सरकार सख्त कार्रवाई कर रही है, लगातार एक्शन मोड में एक आपराधिक एनकाउंटर हो चुका है, लेकिन विपक्ष को कहीं ना कहीं बहाना मिला है सरकार पर सवाल करने का। सर, विपक्ष लगातार सवाल उठा रहा कानून व्यवस्था को लेकर के प्रयागराज घटना पर।
स्वयं सवाल के घेरे में है। इस उत्तर प्रदेश के अंदर जो आज इस प्रकार के अपराध होते हैं जिससे उत्तर प्रदेश के लिए एक तरह से चुनौती बनते हैं, उत्तर प्रदेश की बदनामी होती है, उन अपराधियों की अगर अपराधियों को बढ़ाने का अगर किसी ने काम किया तो वो समाजवादी पार्टी ने किया है। इन अपराधियों के साथ समाजवादी पार्टी के ही रिश्ते नाते हैं और वो कोई ना कोई फोटो वायरल हो रहा है लगातार, आप सब देख रहे हैं। अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, पुलिस कार्रवाई कर रही है, विधिक रूप से कर रही है और जिसने भी श्री उमेश पाल जी की हत्या की है वो पाताल के नीचे घुस जाएगा, तब भी आप भरोसा रखो कि उत्तर प्रदेश की पुलिस वहां से भी निकाल करके लाएगी और कानून के शिकंजे में ला करके उन्हें कठोर से कठोर से कठोर सजा दिलाएगी।
ये थे उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य, जिन्होंने बात करते हुए कहा कि प्रयागराज की घटना जो है निश्चित रूप से दुखदाई है, नहीं होनी चाहिए, लेकिन सरकार इस पर जो है सख्त है और इसीलिए एक अपराधी का एनकाउंटर किया गया। साथ ही साथ कई टीमें जो है पुलिस की और लगातार छापेमारी कर रही हैं और जल्द ही रिजल्ट सबके सामने होगा। कैमरा पर्सन सत्येंद्र कुमार के साथ आलोक राय, बंसल न्यूज़, लखनऊ।